आज आठ जन्वरी दो हजार चौबीस के बाबा के अनमोल मदूर महावा के सुनेंगे आज की बाबा की मुडली है ज्ञान और योग बाबा कहे तुम बच्चों को ज्ञान की मस्ती में रहना है परंतु साथ साथ यह भी देखना है कि देही अभी मानी बने है ज्ञान को जब समझते हैं तो वहाँ माया नहीं आती है लेकिन योग में माया जरूर डिस्टब करती रहती है इसलिए बाबा कहे तुम बच्चों को अपना योग का चाठ बढ़ाना है रहना भी ग्रहस्त व्यवहार में है लेकिन अनासक तुफू करके ऐसा नो हो कि माया चूही अंदर ही अंदर काठती रहे और सारा खजाना ही खतम कर दे कल की बाबा की अव्यक्त मुर्ली में भी हमने देखा कि माया बिली भी है मैं मैं मेरा मेरा करते म्याओं म्याओं करती है माया चूहा भी है उग देकर काठ करके सारा खजाना ही खतम कर देती हैं और शेर भी है जो निर्भय में भी भैय उपन करता है सर्व शक्तीमान बाप के बच्चे होने के बावजुद भी दिल शिकस्त कर देता है तो इसी लिए बाबा कहे माया चूही है जो काठती है और पता भी नहीं पड़ता है तो अपने नव्ज आपे ही देखते रहो कि बाबा के साथ हमारा हड़ी प्यार है हमारा योग का चाठ कैसा है जितना योग का चाठ अच्छा होगा सदाहर्शित रहेंगे, रमनिक होंगे, मीठा रहेंगे और खुशी-खुशी से सर्विस करेंगे तो सुनते हैं आज के बाबा के अनमोल मतुर महावा के ओम शान्ती मीठे बच्चे बाब के याद में रहें सदाहर्शित रहो याद में रहने वाले बहुत रमनिक और मीठे होंगे खुशी में रहें सर्विस करेंगे आज की मुली से प्रश्न है ज्यान की मस्ती के साथ साथ कौन सी चेकिंग करना बहुत जुरूरी है उत्तर है ज्यान की मस्ती तो रहती है लेकिन चेक करो देही अभीमानी कितना बने है ज्यान तो बहुत सहज है लेकिन योग में माया विग्न डालती है ग्रहस्त व्यावहार में अनासक्त हो रहना है ऐसा नो हो माया चुही अंदर ही अंदर काटती रहे और पता भी न पड़े अपनी नव्ज आपे ही देखते रहो कि बाबा के साथ अमारा हड़ी प्यार है कितना समय हम याद में रहते है आज की मुरली से पहले गीत बजा है जले न क्यों परवाने ओम शालती मीठे मीठे बच्चों ने गीत की लाइन सुनी जबकि बाप इतना जलवा दिखाते हैं तुम इतने हसीन बन जाते हो तो क्यों न ऐसे बाप का बन जाना चाहिए जो बाप शाम से सुन्दर बनाते हैं बच्चे समझते हैं अम सावरे से गोरा बनते हैं एक की बात नहीं है वो लोग से कृष्न को शाम सुन्दर कह देते हैं चित्री भी ऐसा बनाते हैं कोई सुन्दर तो कोई शाम, मनुष्य समझते नहीं है कि यहो कैसे सकता है, शाम, सुन्दर दोनों कैसे हो सकता है, सत्युक का प्रिंस सिक्रिष्ण सावरा हो न सके, सिक्रिष्ण के लिए तो सब कहते हैं, सिक्रिष्ण जैसा बच्चा मिले, पती मिले, फिर वह शाम कैसे हो सकता है, कुछ भी समझते नहीं है, सिक्रिष्न को सावरा शाम क्यों बनाया है कारण तो चाहिए यह जो दिखाते हैं सर्पने डसा किया ऐसी बात तो हो न सके क्यों सावरा हो गया तो कहते हैं सर्पने डसा इसलिए सावरा हो गया बाबा कैसी बात तो हो न सके शास्त्रों में ऐसी ऐसी बाते सुनकर कह देते हैं वास्तों में ऐसी कोई बात आए नहीं जैसे चित्रों में दिखाते हैं शेशनाट की सैया पर नारायन बैठा है ऐसी कोई सर्ब की सैया अभी थोड़ी होती है बाबा कहे ऐसी कोई सर्प की सहिया अभी होती नहीं इतने सेंक्डों मुख होते हैं क्या वो सर्प को भी कितने मुख दिखा दिया तो बाबा कहे इतने सेंक्डों मुख होते हैं क्या कैसे कैसे चित्र बैठ बनाए हैं बाप समझाते हैं, इसमें कुछ भी रखा नहीं है, उन कहानियों में कुछ भी रखा नहीं है, यह सब बक्ति मार्ग के चित्र है, परन्तु यह भी ड्रामा में नूद है, शुरू से लेकर इस समय तक जो नाटक शूट हुआ है, उनको फिर रिपीट करना है, यह सिर्फ समझ आगे जब यह सब देखते थे, तो इतना वंडर नहीं खाते थे, अब जब बाप ने समझाया है, तो बुद्धी में आता है, बरोबर ये सब बक्तिमार की बाते हैं, बक्ति में जो कुछ होता है, वो फिर भी जरूर होगा, सिवाई तुम्हारे और कोई भी ये समझ न सके, यह तो जानते हो, ड्रामा में जो पहले से नूद है, वही होता रहता है, अनेक धर्मों का विनाश, एक धर्म की स्थापना होती है, इसमें बड़ा कल्यान है, बाबा कहें, अनेक धर्म विनाश, एक धर्म की स्थापना में भी बड़ा कल्यान है, अभी तुम ये प्रात्ना आदे कुछ नहीं करते हो, वह सब करते हैं भगवान से फल लेने के लिए, फल है, बक्ती का फल है, जीवन मुट्टी, तो यह सब समझाय जाता है, यहां है प्रजा का प्रजापर राज्य, गीता में है भारतवासी कौरो, पांडो, क्या करते भई, बरोबर यादों ने मुसल निकाले, अपने कुल का विनाश किया, यह साब आपस में दुश्मन है, तो म्यूजादी सुनते नहीं हो, जो सुनते हैं वो अच्छी तरह से समझ सकते हैं, दिन प्रते दिन अंदर खिट-पिट बहुत है, घर बैठे ही एक दो को उड़ा देंगे, तुम राज योग सीख रहे हो, तो राजाई करने के लिए पुरानी दुनिया की सफाई जरूर चाहिए, बिना सफाई के तो राज्य कैसे करेंगे, फिर नई दुनिया में सब कुछ नया होगा, पाश तत्व भी वहां सतो प्रधान होगा, समुद्र की ताकत नहीं जो उचल कर नुकसान कर दे, सत्योग में हर तत्व भी और्डर में रहेंगे, अपनी मरियादा में रहेंगे, तो बाबा कहे समुद्र की भी ताकत नहीं जो उचल कर नुकसान कर दे, अभी तो पांच तत्व कितना नुकसान करते हैं वहां सारी प्रकरती दासी हो जाएंगी इसलिए दुख की कोई बात नहीं यह भी बना बनाया ड्रामा का खेल है स्वर्ग कहा जाता है सत्यूग को क्रिश्चन लोग भी कहते हैं पहले पहले हैवन था भारत अविनाशी खंड है सिर्फ उन्हों को पता नहीं कि हमको लिबरेट करने वाला बाप भारत में आता है शिवजैन्ती भी मनाते हैं तो भी समझ नहीं सकते हैं अभी तुम समझाते हो कि भारत में शिवजैन्ती मनाई जाती है जरूर शिबाबा ने भारत में आकर हेवन बनाया है अब फिर बना रहे हैं जो प्रजा बनने वाले होंगे उनों की बुद्धी में कुछ भी बैठेगा नहीं जो राजदानी वाले होंगे वह समझेंगे बरोबर हम शिबाबा के बच्चे हैं प्रजा पिता ब्रह्मा भी है लिब्रेटर ज्यान का सागर खुद बाबा है ब्रह्मा को नहीं कहेंगे ब्रह्मा भी उनसे लिब्रेट होता है लिब्रेट सबको एक बाप ही करते हैं क्योंकि साब तमो प्रधान है ऐसे अंदर में विचार सागर मन्थन चलना चाहिए हम ऐसी मुरली चलाएं जो मनुष्य जट समझ चाएं बच्चे नमबरवार तो है ही यह है नॉलेज इनकी रोज स्टडी करनी चाहिए यह नॉलेज की रोज स्टडी करनी चाहिए दर के मारे पढ़ाई न पढ़ना यह तो ठीक नहीं है फिर कहेंगे कर्मबंधन है देखो शुरू में कितने चूट कर आए फिर कहीं चले भी गए सिंद में बहुत बच्चिया आई फिर हंगामे के करन कितने दुश्मन बन पड़े पहले उनों को ग्यान बहुत अच्छा लगता था समझते थे इनको डात यानि भगवान की देन मिली हुई है चुरू में बहुत लोग ग्यान सुनते थे अच्छा लगता था और ये भी समझते थे कि ग्यान उनको भगवान की देन है अब भी ऐसे समझते हैं कोई शक्ती है अभी दीरे दीरे यहां तक आए कि जरूर कोई शक्ती है यह नहीं समझते कि परमात्मा की प्रवेश्टा है आज कल रिद्धी सिद्धी की ताकत तो बहुत तो में है गीता उठा कर सुनाते रहते हैं बाप कहते हैं कि सब बक्ती मार्ग की पुस्तके हैं ग्यान का सागर तो मैं हूँ, मुझे ही बक्ती मार्ग में साब याद करते हैं ड्रामा प्लैन अनुसार यह भी ड्रामा में नूंध है सक्षत कर भी होते हैं, बक्ती मार्ग वालों को भी राजी करते हैं बाबा, बक्ती मार्ग वालों को भी राजी करते हैं ज्ञान नहीं उठाते, तो उनके लिए भक्ती भी अच्छी है, फिर भी मनुष्य सुधरते तो है न, कोई न कोई बात को ले करके, सुधरते तो है न, चोरी आदी नहीं करेंगे, भगवान का भजन करने वालों के लिए कभी भी उल्टी बाते नहीं करेंगे, फिर भी भगत आज कल तो भल भक्त है फिर भी बहुत देवाला मारतेते हैं। ज्यान और कर्म दोनों का अपना अपना पार्ट है तो बाबा कहिए ने ज्यान में आया तो देवाला नहीं मारेगा वो संबंद नहीं है तुम बच्चे अब सर्विस पर लगे हुए हो समझते हो श्रीमत पर सर्विस में लगने से फल पाएंगे हमको सब कुछ वहां ट्रांसफर करना है बैग, बैगेज सब कुछ ट्रांसफर कर देना है बाबा को शुरू में बहुत मजाया था वहां से जब निकला तो गीत बनाया अलफ को मिला अल्ला, बे को मिली जूठी बादशाही बाबा को जब साक्षातकार होने लगा तो जब बाबा कलकत्ता से निकले तो ये पत्र लिखा अपने पाक्नर को अलफ को मिला अल्ला, बे को मिली बादशाही से कृष्ण का चतुरबुज का साक्षातकार हुआ समझा द्वारिका का बादशा बनूगा ऐसा नशा चड़ता था, बाबा को शुरू शुरू में बहुत नशा चड़ता था, अब ये विनाशी पैसा क्या करेंगे, तो तुम बच्चों को भी खुशी होनी चाहिए, इतना नशा इतने खुशी होनी चाहिए, हमको बाबा स्वर्ग की बाच्शाई देते हैं, परन्तु बच्चे इतना पुर्शार्थ ही नहीं करते, बाबा का इतने स्वर्ग की बाच्शाई मिलती, लेकिन बच्चे इतना पुर्शार्थ ही नहीं करते, चलते चलते गिर पड़ते हैं, अच्छे अच्छे बच्चे, ब बाबा को निमंत्रन देने वाले, याद ही नहीं करते हैं, बाबा के पास पत्राना चाहिए, कि बाबा हम बहुत खुश है, आपकी याद में मस्त रहते हैं, बहुत है जो कभी याद नहीं करते हैं, याद की यात्रा से ही खुशी जोर से चड़ेगी, ज्यान में भल कितना भी मस्त रहते हैं परन्तु देह अभीमान कितना है देही अभीमानी पना कहा है ज्ञान तो बड़ा इजी है योग में ही माया विग्न डालती है ग्रहस्त व्योहर में भी अनासक्त हो रहना है ऐसा नव हो जो माया अंगुरी लगा दे माया काठती ऐसे हैं जैसे चुवा चुवा ऐसा काठता है जो भल खून निकला आए पर पता ना पड़े बच्चों को पता ही नहीं पड़ता कि देह अभीमान आने से कितना नुकसान होता है उंच पद पा नहीं सकेंगे बाप से पूरा वर्सा लेना चाहिए मम्मा बाबा मुआफिक हम भी तक्त नशीन बने बाप है दिल लेने वाला दिलवाडा मंदिर में भी पूरा यादगार है अंदर हाथियों पर महारती बैठे हैं तुम्हारे में भी मारती, गोड़े स्वार, प्यादे है हर एक को अपनी अपनी नव्स देखने है बाबा क्यों देखें? किसी ने कहा बाबा देखें बाबा क्यों देखें? तुम अपने को देखो हम बाबा को याद करते हैं और बाबा मिसल सर्विस करते हैं हमारा बाबा के साथ योग है, रात को जाकर बाबा को याद करते हैं, हम बहुत उकी सर्विस करते हैं, चाट रखना चाहिए, बाबा को हड़ी यानि जिगरी कितना याद करते हैं, कोई समझते हैं, हम निरंतर याद करते हैं, तो बाबा क्या कहते हैं ये नहीं हो सकता कई समझते हैं हम बाबा के बच्चे बन गए ना तो बाबा को निरंतर याद करते हैं बाबा कहें ये नहीं हो सकता कई समझते हैं बाबा के बच्चे बन गए बस परन्तु अपने को आत्म समझ बाप को याद करना है बाबा के याद अब इगर कुछ काम किया, गोया बाबा को याद नहीं करते, बाबा की याद में सदेव हर्षित रहना चाहिए, याद में रहने वाला सदेव रमनिक रहेगा, याद में रहने वाला सदेव रमनिक रहेगा, अर्षित्मुक हु रहेगा, बाबा कहे, याद में रहने वाला सद तेव रमनिक रहेगा और शित्मुक रहेगा, इसको बहुत खुशी से और रमनिकता से समझाएंगे, बहुत थोड़े हैं इनको सर्विस का बहुत शाउख है, चित्र पर समझाना बहुत सैज है, यह है उंचे ते उंचा भगवन, फिर उनकी रचना हम सब आत्माएं, कौन है भाई भाई है, ब्रदर हुड है, उन्होंने फादर हुड कह दिया है, पहले शिव बाबा के चित्र पर समझाना है, कि यह है सब आत्माओं का बाप, परंपिता परमात्मा निराकार, हम आत्मा भी निराकार है, ब्रकुटी के बीच में रहती है, शिव बाबा भी स्टार है परन्तु स्टार की पूजा कैसे हो, इसलिए बड़ा बनाते हैं, बाकि आत्मा कभी 84 लाख जनम नहीं लेती है, बाप समझाते हैं, आत्मा पहले अशरीरी आती है, फिर शरीर धारंकर पाठ बजाती है, सतो प्रधान आत्मा उनर जनम लेते लेते, आइरन एज में आ जाती है, बाद में आने वाले तो 84 जनम नहीं लेंगे, जो पीछे आते हैं, उनके कोई 84 जनम नहीं होते हैं, सब तो 84 जनम ले नहीं सकते, आत्मा ही एक शरी छोड़ दूसरा लेती है, नाम, रूप, देश, काल सब बदल जाता है, ऐसे भाशन करना चाहिए, कहते हैं सेल्फ रियलाइजेशन, कहते हैं सेल्फ रियलाइजेशन, परंतु कराएं कौन, आत्मा सो परमात्म कहना, ये हुआ क्या, ये नहीं नौलेज है, बाप जो ग्यान का सागर है, पतित पावन है, सर्व का सदगती दाता है, वही बैट समझाते हैं, फिर उनकी खोब महिमा करो, उनकी महिमा सुनी, आत्मा का परिचे बताया, अब परमात्मा का भी बताते हैं, उनको कहा जाता है, सभी आत परमात्मा का भाब, वह छोटा बड़ा हो न सके, परमपिता परमात्मा माना सुप्रीम सोल, सोल माना आत्मा, परमात्मा तो परेते परे रहने वाला है, वह पुनर जनम में नहीं आते, इसलिए उनको परमपिता कहा जाता है, इतनी छोटी सी आत्मा में पाड भरा हुआ है पतीत पावन भी उनको ही कहते हैं उनका नाम हमेशा क्या है? शिव बाबा शिव बाबा का नाम हमेशा पतीत पावन बाप सर्व का सद्गती दाता बाप का नाम है शिव बाबा रुद्र बाबा नहीं बक्ति मार्ग में अनेक नाम रखे हैं उनको सभी याद करते हैं कि पतीत पावन आकर पावन बनाओ, तो जरुराना पड़े, वो आते हैं तब जब एक धर्म की स्थापना करने होती है, परमात्मा कब आते हैं, जब एक धर्म की स्थापना करने होती है, आदी सनातन देवी देवता धर्म, अभी है कल्यूग, धेर मनुश्य है, सत्यूग में बहुत थोड़े मनुश्य है, गाया भी हुआ है प्रम्मा द्वारा स्थापना, शंकर द्वारा विनाश. गीता द्वारा ही आदी सनातन धर्म की स्थापना हुई थी, सिर्फ उसमें भी, सिर्फ उसमें भी भूलकर से कृष्ण का नाम डाल दिया है, बाप कहते वह तो पुनर जनम में आने वाला है, मैं तो पुनर जनम रही थूँ, तो अब जज करो, कि परमपिता परमात्मा निराकर शिव या सिक्रिष्ण गीता का भगवान कौन? भगवान तो एक को कहा जाता है, फिर अगर इन बातों को कोई मानता नहीं है, तो समझना चाहिए यह अपने धर्म का नहीं है. सत्यूग में आने वाला जट मानेगा, और पुर्शार्थ करने लग पड़ेगा, मूल बात ही यह है, इसमें तुम्हारी विज़ई है, बाबा कहें, इस बात को सिद्ध करने में तुम्हारी विज़ई है, परंतु डेही अभीमानी अवस्था कहां है? एक दो के नाम रुप में फंसते हैं, वक्ति मार्ग में भी कहते थे, परवाथी पार ब्रह्म में रहने वाले परमात्मा की, बाकि डर किसका? बहुत हिम्मत चाहिए, भाशन करने वालों को आत्मा का ज्यान बहुत मस्ती से देना चाहिए, पर परमात्मा किसको कहा जाता है? इस पर भी समझाना चाहिए, बाब की महिमा है, प्रेम का सागर, ज्यान का सागर, वैसे बच्चों की भी महिमा है, इसको गुस्सा करना माना? बाबा कहे इसको गुस्सा करना माना लौ हाथ में उठाना बाबा कितना मीठा है बच्चे कोई काम में नटाते यानि मना करते तो नटवर नहीं बनेंगे नटवर वही बन सकते जो हर कारिय में जी हाजिर करने वाले तो बाबा कहे बच्चे कोई काम में नटाते यानि मना करते तो नटवर नहीं बनेंगे बहुत मीठा बनना है अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते हम सभी रुहानी बच्चो की रुहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते नमस्ते शुक्रिया बाबा शुक्रिया आज की मुरली से धाना के लिए मुख्य सार है पहली point अपना बैग बैगेज सब ट्रांसफर कर बहुत खुशी और मस्ती में रहना है मम्मा बाबा समान तकतनशीन बनना है जिगरी याद में रहना है जिगरी याद में रहना है दूसरी point किसी के डर से पढ़ाय कभी नहीं छोडनी है याद से अपने कर्म बंदन हलके करने है कभी क्रोध में आकर लो हाथ में नहीं उठाना है किसी सेवा में नहीं करनी है आज का बाप दादा का मदुर वर्दान हम बच्चों के प्रती है royal और simple दोनों के balance से कारी करने वाले ब्रह्मा बाप समान भवव royal और simple दोनों के balance से कारी करने वाले ब्रह्मा बाप समान भवव जैसे ब्रह्मा बाप साधारण रह ना बहुत उचा ना बहुत नीचा ब्रामरों का आदी से अब तक का नियम है ना बिलकुल साधा हो ना बहुत रोयल हो बीच का होना चाहिए अभी साधन बहुत है साधन देने वाले भी है फिर भी कोई भी कारी करो तो बीच का करो बीच का करो मना ना साधारा ना रोयल का ऐसा कोई न कहे कि यहां तो राजाई ठाट हो गया है जितना simple उतना royal दोनों का balance हो आज का slogan है दूसरों को देखने के बजाई स्वयम को देखो और याद करो क्या याद करेंगे? जो करम हम करेंगे हमें देख और करेंगे यह slogan सदा याद रखना है आज के अवियक्त मास की अवियक्त स्थिती के लिए बाबा ने जो फरिष्टा की बाते बताई हैं आगे कहते हैं अवियक्ति साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिष्टा स्थिती का अनुभव करो अभी आपकी सारी कारोबार स्रेष्ट संकल्प द्वारा इशारों से चलनी चाहिए ऐसे लाइट रुप में रहो और जिसको करना है उनकी बुद्धी में भी वही संकल्प उठे के यही करना है तब ये साकारवतन सुक्ष्मवतन बनेगा अच्छा ओम शान कर्वार को जासरी कि वही करफ इसे लिए लगाए्टेट विए लाइट प्राइट विए लगाए्ट विए विए इस लिए विए